केसरी में आप सबका स्वागत है। मैं हूं चंद्रशेखर धरनी। पानीपत शहरी सीट से Pramod Vij बीजेपी के विधायक हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। विज साहब, आपका स्वागत है पंजाब केसरी में।
नमस्कार धरनी जी, बहुत नमस्कार।
विज साहब, जिस प्रकार से आज कांग्रेस के एक सीनियर सदस्य को, Raghuveer Kadyan को निष्कासित किया गया सदन से, सदन जब तक चलेगा तब तक वो अंदर अटेंड नहीं कर पाएंगे, इस पर आप क्या कहेंगे?
कादियान जी बहुत सीनियर मेंबर हैं सदन के, बहुत बार विधायक रह चुके हैं और पूर्व में सबसे बड़ी बात है स्पीकर भी रह चुके हैं और उनको सब मान मर्यादा मालूम है। आज जो उन्होंने व्यवहार किया सदन के अंदर, जो बिल को उन्होंने फाड़ा, बिल्कुल अनुचित था। जो बिल था वो धर्मांतरण का सभी वर्गों के लिए, किसी एक धर्म का था ही नहीं, वो तो धर्मांतरण का था और उन्होंने गलत तरह से इसको लिया और गलत उनका ऑब्जेक्शन था। बहुत कोशिश की स्पीकर साहब ने, ज्ञानचंद गुप्ता जी ने इस चीज़ को सुलझाने की, लेकिन वो अपने बात पे अडिग से रहे, जो बिल्कुल अनुचित है। उन्होंने सदन का अपमान किया है, इसके लिए उनको माफ़ी मांगनी चाहिए थी और इस बात को अच्छी तरह जानते हैं वो, लेकिन उन्होंने माफ़ी नहीं मांगी और सदन ने जो निर्णय लिया मैं उससे बिल्कुल सहमत हूँ। ये एक ऐसा विषय है जो सभी धर्मों के लिए था, सबसे बड़ी बात यह। और माननीय मुख्यमंत्री ने इसको बताने की उनको कोशिश भी की, लेकिन वो सुनना ही नहीं चाह रहे थे, तो इसलिए जो निर्णय लिया गया हम उससे पूर्ण तरह सहमत हैं।
कांग्रेस ने इसे मुद्दा बनाकर वॉकआउट भी किया, बाहर प्रदर्शन भी किया।
उनके पास कुछ करने को है नहीं, वो तो हर चीज़ का ऑब्जेक्शन करते हैं। आप देखिए, कोई कंस्ट्रक्टेड काम नहीं है, कोई कंस्ट्रक्टेड राय नहीं है उनकी। और मैं तो ये कहूँगा कि कुछ पाँच छः लोगों ने कांग्रेस में कोई भी विषय आ जाए उसको हाईजैक करने की कोशिश करते हैं और ऊंची ऊंची आवाज़ में बोल के, कोई तर्क वितर्क में नहीं जाते वो लोग, तो ये बिल्कुल अनुचित है। उनको इस चीज़ की मर्यादा का ध्यान रखना चाहिए सभी मेंबर्स को। और उन्होंने वॉकआउट किया बिल्कुल गलत था, लेकिन माननीय स्पीकर साहब का जो निर्णय बिल्कुल उचित है।
जीरो आवर में भी आपने कई मुद्दे आज उठाए। आज दो तीन दिन हो गए विधानसभा चलते, बजट सत्र है ये, आपने तीन दिन में क्या क्या अहम इश्यूज उठाए?
देखिए, आज मेरा पहला मौका मिला था मुझे बोलने का जीरो आवर्स के अंदर, और पानीपत का एक बहुत मुख्य मुद्दा है जिससे हम परेशान हैं, उद्योगपति बहुत परेशान है। आपको याद होगा जब माननीय प्रधानमंत्री जी ने मेक इन इंडिया का नारा दिया तो सार्थक पानीपत ने किया उसको। पानीपत का उद्योगपति सभी लोग बहुत मेहनती हैं, मेहनत से काम करते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपको याद होगा पानीपत में हजारों कंटेनर आते थे बेडशीट के, ब्लैंकेट के, आज एक भी नहीं आता। पानीपत जो है नंबर वन है पूरी दुनिया के अंदर रिसाइकल यार्न बनाने के अंदर, उसका कोई सानी नहीं है। इतना बड़ा उद्योग चल रहा है पानीपत के अंदर, हम रोजगार दे रहे हैं, लाखों लोगों को रोजगार दे रहे हैं। लेकिन एक प्रॉब्लम है, जब जब दिल्ली में पोल्यूशन की समस्या आती है सर्दियों में, पानीपत की इंडस्ट्री में उसकी गाज गिरती है। सबसे पहले दो तीन महीने के लिए हमें कह दिया जाता है उन महीनों में कि पंद्रह दिन के लिए इंडस्ट्री बंद कर दीजिए। कभी हमें कहा जाता है कि हफ्ते में आप सात दिन में से पाँच दिन इंडस्ट्री चलाएंगे। कभी कहते हैं अगर जनरेटर चलाएंगे तो लाखों रुपए का जुर्माना होगा उसके ऊपर। आप बताइए, अगर इतनी रिस्ट्रिक्शन है तो हम सैलरी कहाँ से देंगे, प्रोडक्शन कहाँ से देंगे, जो हमारी बायर्स के कमिटमेंट है उसको पूरी कैसे करेंगे?
फिर कहा जाता है कि सीएनजी आए, इस पर चलाएं आप। सीएनजी पे उद्योग चलाने के लिए बॉयलर्स को चेंज करना पड़ेगा और पूरे इंडिया में इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है मिलों के पास, जो बॉयलर बनाने मिले हैं कि वो हजारों बॉयलर्स को इतनी जल्दी चेंज कर दें, इसमें सालों साल लगेंगे। और सबसे बड़ी बात एक और भी है, जब सीएनजी पे उद्योग चलता है तो उसकी कॉस्ट बहुत बढ़ती है। और जो एनसीआर से बाहर फैक्ट्रियां लगी हुई हैं, जो जोन एनजीआर एनसीआर से बाहर है, वहां पर उनकी कॉस्ट कम आएगी, हमारी कॉस्ट ज़्यादा आएगी, तो हम कम्पिटिटिव कैसे रह जाएंगे?
ऐसे कौन-कौन से राज्य हैं जहां यह, अ, अ, मतलब जिले हैं जहां पर ये स्टेज है और जिनसे अब पानीपत के व्यापारी को काफ़ी महंगा पड़ेगा सारा सौदा?
देखिए, ये एनसीआर जोन जो 100 किलोमीटर में बनाया गया है, अब आप देखिए घरौंडा तक लगता है कि ये आएगा और 100 किलोमीटर की रेंज में, रेडियस के अंदर ये उद्योग एनसीआर में शामिल हैं, स्थान शामिल हैं। यूपी के कई स्थान जो भी 100 किलोमीटर से बाहर है, दिल्ली राजघाट से, उससे बाहर गिना जाता है। आप सीतापुर आप देख लीजिए, मिर्जापुर आप देख लीजिए, अम्बाला आप देख लीजिए, दरियों का काम है। हम कहाँ कम्पिटिटिव रहेंगे? बाहर वहाँ चला जाएगा, पानीपत के उद्योग को बहुत बड़ा नुकसान होगा। मैंने मुख्यमंत्री को रिटर्न में भी अपनी तरफ से दिया कि हमें एनसीआर से बाहर किया जाए, ये मेरी उनसे प्रार्थना है, आग्रह है, और जितनी जल्दी इस पर एक्शन लें, नहीं तो पानीपत का उद्योग इस टाइम दिक्कत में है।
आप पहले इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, बाद में पॉलिटिशियन हैं, भले ही आपके पिताजी 5 बार विधायक रहे हों, लेकिन आप शुरू से इंडस्ट्री में रहे हैं। इस इंडस्ट्री को कष्ट से निकालने के लिए आपके पास और क्या, अ, रामबाण है, क्या तरीका है?
देखिए, एक तो एनसीआर का है, हमें एनसीआर से बाहर किया जाए। दूसरा, मैं ये चाहता हूँ कि हमें ज़मीन थोड़ी सी सस्ती उपलब्ध कराई जाए, चाहे वो लीज पे करवाई जाए। उद्योगपति का क्या होता है, उसके सारे पूंजी जो है ज़मीन खरीदने में खत्म हो जाती है। बहुत विचित्र स्थिति है। हमें लीज पे अगर पंचायतों के पास जो जगह पड़ी हुई है, अगर वो लीज पे दे जाए, उद्योगपति लीज दे देगा, लोगों से बढ़ के देगा। आज पंचायतें पचास साठ हज़ार रुपये लीज पे एकड़ देती है, हम एक, एक लाख रुपये लीज देने को तैयार है। अगर पंचायत हमें 20 साल के लिए, 21 साल के लिए कुछ ऐसी लीज पे जगह दे, ताकि हमारा जो पैसा है वो हम मशीनरी में और नई डेवलपमेंट में लगा सके। एक ऐसी योजना भी बननी चाहिए लीज की। और दूसरा, जो सरकारी जैसे रिफाइनरी सेक्टर है, इसको थोड़ा सा रेट को रिड्यूस किया जाए ताकि उद्योगपति इस चीज़ को ले सके। ट्रांसपोर्ट सब्सिडी एक बड़ा मुद्दा है। हमें यहाँ से जो माल भेजना पड़ता है, मोस्टली बॉम्बे भेजना पड़ता है, और जो बॉम्बे के नज़दीक, पोर्ट के नज़दीक शहर है, वहाँ कम खर्चा आता है, हमारा खर्चा भेजने का बहुत है। तो मेरी माननीय मुख्यमंत्री प्रार्थना कि हमें एक्सपोर्टर को हरियाणा में ट्रांसपोर्ट सब्सिडी की एक बार फिर शुरुआत की जाए, ऐसा अगर हो सके तो।
विज साहब, अगर इसके अलावा चर्चा करें, बजट सत्र है, मुख्यमंत्री वित्त मंत्री भी हैं, कौन-कौन से अहम इश्यूज हैं जो आपके जहन में हैं और कैसे बजट की आप उम्मीद करते हैं?
देखिए, सबसे पहले एक बात ये भी है कि जो बुजुर्ग हैं हमारे, इनका बहुत चिंतन करना पड़ेगा। कई बार बुजुर्ग घर में होते हैं और बेटे भी बच्चे भी परवाह नहीं करते हैं, उनकी पेंशन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को उसमें कवर करना चाहिए ताकि वो बुजुर्ग हमारे जो घरों में है कम से कम अपने पैरों पर खड़े रहें, छोटे मोटे खर्चे के लिए उनके पास पैसा अपना होना चाहिए। ऐसी योजना बनाई जाए जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा जो डिजर्व करते हैं उन लोगों को शामिल किया जाए। एक मेरी ये अपेक्षा है कि राशन वितरण की जो प्रणाली है उसमें भी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों, सिर्फ बीपीएल नहीं, बहुत से पुअर गरीब लोग हैं, उनको भी कोई ऐसी व्यवस्था की जाए कि राशन की व्यवस्था भी तकरीबन तकरीबन सभी गरीब लोगों के लिए, चाहे वो बीपीएल में है या नहीं है, उनके लिए ऐसी व्यवस्था जरूर बनाई जानी चाहिए। उद्योगों के लिए मैंने आपको बता दिया है, पेंशन का हो गया और इसमें राशन का मेन हमारे ये मुद्दे हैं जिसके लिए लोगों के सहयोग हमसे मांगते हैं और हम करते भी हैं। लेकिन सरकार से प्रार्थना है कि आपसे कानून बनाए। सरकार ने बहुत अच्छी योजना बनाई है, परिवार पहचान पत्र सब कुछ उसमें आ जाएगा, लेकिन जो पेंशन वगैरह है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को दिया जाए, सैनिकों का ध्यान रखा जाए, और भी सैनिकों का ध्यान रखा जाए, उन परिवारों का जहां हमारे सैनिक शहीद हो जाते हैं, खिलाड़ियों का ध्यान हमारी सरकार बहुत अच्छे तरीके से रख रही है। ये पहली बार है हरियाणा में जब एक खिलाड़ी को तैयारी के समय में भी पैसा दिया जाता है। पहले कभी ऐसा कांग्रेस सरकार में नहीं था, हमारी सरकार ने, मनोहर सरकार ने ऐसा किया है। तो ऐसी योजना लाएंगे। अब देखिए खिलाड़ी हमारे जितने भी ओलंपिक जीता, हमारा हमारा तो सौभाग्य है कि नीरज चोपड़ा जी ने ओलंपिक में गोल्ड मेडल पहली बार जीता है और वो पानीपत से है, ये हमारा सौभाग्य है। तो उनको प्रोत्साहन देने के लिए और भी ज़्यादा स्कीमें आनी चाहिए।
विज साहब, अगर चर्चा की जाए जो बजट है मुख्यमंत्री पेश करेंगे, वित्त मंत्री हैं, कैसा बजट आपको लगता है कि वो पेश कर सकते हैं जो हरियाणा के हित का हो?
देखिए, इस बजट का एक ही कंसेप्ट है, अंत्योदय। वही पॉलिसी है बीजेपी की, अंत्योदय पे हमने चलना है। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास, इसी के अंतर्गत सारा बजट आएगा। देखिए, सभी वर्गों को कुछ ना कुछ जरूर मिलेगा और सबका ख्याल रखा जाए। ऐसा हमारे को यकीन है इस बात का कि माननीय मुख्यमंत्री बहुत चिंतन करते हैं, दिन रात वो काम कर रहे हैं और उन्होंने सैकड़ों सैकड़ों लोगों के साथ मीटिंगें की हैं बजट बनाने से पहले, उनकी राय ली है। और अभी भी बजट में पहली बार हरियाणा में ऐसा हो रहा है कि रिसेशन पीरियड है, रिसेस है बीच में। बजट जब माननीय मुख्यमंत्री आठ तारीख को पेश करेंगे, उसके चार दिन हमें रिसेस है। चंडीगढ़ में ही हम रहेंगे, माननीय मुख्यमंत्री कमेटियां बना रहे हैं, उन कमेटियों के सभी एमएलए मेंबर बनेंगे, कोई किसी कमेटी में, कोई किसी कमेटी में, और अपने हिस्से के बजट में अपनी सजेशन देंगे कि क्या डिलीट कर देना चाहिए, क्या ऐड कर देना चाहिए। ये पहली बार हरियाणा के अंदर हुआ है। मैं इसके लिए माननीय मुख्यमंत्री को बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि हम चार दिन लगातार इस पर बहुत मेहनत से काम करेंगे और एक अच्छा बजट आएगा।
यूक्रेन में बहुत से भारतीय युवक फंसे हुए हैं, एमबीबीएस करने गए हैं, यहाँ के भी हरियाणा के भी हमारे बहुत से युवक हैं, तो ऐसी स्थिति में आप क्या कहेंगे, सरकार भी प्रयास कर रही है?
बहुत सारे बच्चे हैं। सरकार पूर्ण प्रयास कर रही है। माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी दिन रात इस चिंता में हैं, बच्चे हैं अपने, ये जितने भी वहाँ बच्चे रुके हुए हैं इनको लाने का पूरा प्रयास हो रहा है।
मुझे दो या तीन दिन पहले पानीपत के कुछ बच्चे मिले थे, पेरेंट्स मिले थे, उन्होंने चिंता व्यक्त की और मुझे लगभग 511 बच्चों की लिस्ट दी जो सुमी यूनिवर्सिटी में इकट्ठे बैठे हुए वहाँ पे। पहले अब तो उनके पास थोड़ा सा खाने पीने की समस्या भी खत्म हो गई और पैसे भी नहीं है। तो मैंने वो सूचना अपने माननीय मुख्यमंत्री जी को दी, माननीय धनखड़ जी को दी, हमारे अध्यक्ष हैं प्रदेश के, और उन्होंने सेंटर में इसको पूरी पहुंचा दी है और चिंता कर रहे हैं, बहुत जल्दी ये बच्चे लौट के वापस आएंगे। पानीपत के कुछ बच्चे वापस आ भी गए हैं। मेरा भी उनसे मिलना इसलिए नहीं हुआ कि मैं चंडीगढ़ में था, आज जाके मैं उनसे जरूर मिलूंगा। दो बच्चे तो मुझे मालूम है कि एक तो माल्टन में हमारे घर के पीछे ही है लतीफ़ गार्डन में, और एक बच्चा तहसील कैंप में आया है, तो उनसे मुलाकात होगी, जानकारी और भी मिलेगी और जो भी जानकारी होगी ऊपर साझा करेंगे।
धन्यवाद Pramod Vij जी, विधायक हैं पानीपत सिटी से ही है और इनके पिताजी पांच बार विधायक रहे। मुद्दों को समझते हैं, ये मुद्दों पर ये खुलकर चर्चा करते हैं और अगर कहा जाए कि कहीं ना कहीं जो यूक्रेन में बच्चे फंसे हुए हैं उनको लेकर ये भी पूरी तरह चिंतित नजर आ रहे हैं। मुख्यमंत्री बहुत बढ़िया बजट पेश करेंगे ऐसा इनका दावा है कि उम्मीद कर रहे हैं कि पानीपत की इंडस्ट्री को बचाने के लिए मुख्यमंत्री अपने कदम आगे बढ़ाएंगे तथा केंद्र के हस्तक्षेप के बाद पानीपत की इंडस्ट्री जो है, जो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की कहीं ना कहीं मार झेलने के कारण इंडस्ट्री तबाह होने के कगार पर खड़ी है, उसको बचाने का प्रयास किया जाएगा। कैमरामैन संजय सिंह के साथ चंद्रशेखर धरनी, पंजाब केसरी टीवी, चंडीगढ़।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।